Welcome दोस्तों, welcome to my channel. कल हम लोग किए थे मिडी का छोटा सा एक प्रोजेक्ट, एक्चुअली बड़ा प्रोजेक्ट हम लोग करेंगे। इसको मतलब तरीका हम दिखा देते हैं। देखिए इसमें क्या है, तीनों मिडी ट्रैक है और एक ऑडियो ट्रैक है। तो मिडी और ऑडियो का डिफरेंस तो हम तो पहले ही बोल चुके हैं आप लोगों को। तो ये दो टाइप का हारमोनियम बजा हुआ है, उसका साथ साथ एक बैंजो है। जब हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे इस जगह पर, देखिए हम लोग मिडी में बैलेंस नहीं करेंगे, मतलब ये बज रहा है, ये फट रहा है साउंड, तो इसको मान लीजिए इसमें ये मिडी का साउंड थोड़ा ज़्यादा है, इसको हम लोग कम कर देंगे, और ये थोड़ा कम है इसको ज़्यादा कर देंगे, ऐसे टाइप का करेंगे नहीं। तो ये प्रॉब्लम जो होता है, मिडी डेटा सिग्नल होता है, तो हम थोड़ा पेंट में आप लोगों को बोल दे रहा है। हाँ, मान लीजिए ये छोटा सा एक मिडी डेटा है, ये जब साउंड कार्ड का थ्रू जा रहा है, मतलब इसका अंदर जब जा रहा है, साउंड कार्ड का थ्रू इधर जा रहा है, NUENDO में जा रहा है, तो NUENDO में एक बड़ा सा लाइब्रेरी है, मान लीजिए बैंजो का वेब फाइल है। इधर जितना सारा टोन्स है, मान लीजिए एक है बैंजो का है, एक हारमोनियम का है, एक तबला ढोलक का है। तबला ढोलक इधर हम ऑडियो ट्रैक लिए है, तो ये सिग्नल ब्लैंक रहता है, इसमें कोई डेटा नहीं रहता है। जब ये इसका पास थ्रू जाता है तब इसका बैंजो अटैच हो जाता है, तब हम लोग बैंजो का साउंड सुन पाते हैं। तो ऐसा टाइप का बात है। तो क्या है, इसका जो डेंसिटी है इसको अगर हम कम कर देंगे तो क्या है, वेब फाइल कन्वर्शन अच्छा नहीं होगा। तो इसीलिए जो है, मतलब इसका जो डिफ़ॉल्ट वॉल्यूम है, वो डिफ़ॉल्ट वॉल्यूम में हम लोग इसको एक्सपोर्ट करेंगे। तो मान लीजिए इसका मिडी का ये ऑफ दिखाएगा, ऑफ बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ दिखाते हैं, मगर मतलब आप थोड़ा इसमें जाइए, देखिए ऑफ दिखा रहा है मगर बज रहा है, किधर से बज रहा है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट जो है, डबल क्लिक कीजिए, बाय डिफ़ॉल्ट इसका जो वेलोसिटी है तो वो वेलोसिटी 100 में ही रिकॉर्ड हुआ है, मतलब ये 100 वॉल्यूम में हुआ है। और ये है हमारा हाथ का जो टच है, जो मतलब कीबोर्ड में जो हम प्रेशर दिया है उसका अगेंस्ट में जो वेलोसिटी उसको मिला है, ऐसे टाइप का किया है। तो हम लोग ये देख सकते हैं, इसको देखिए वेलोसिटी, मतलब ये हम लोग थोड़ा जोर से प्रेस किया है इसीलिए थोड़ा वॉल्यूम ज़्यादा है, ये कम जोर से प्रेस किया कम है, ये भी और भी कम है। तो हम लोग इसको कम ज़्यादा कम ज़्यादा कर सकते हैं, पेंसिल लगा के इसमें हम लोग वेलोसिटी एडजस्ट कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा बढ़ा सकता है, कम भी कर सकता है। तो पूरा एक्सट्रीम अगर बढ़ जाएगा तो रेड हो जाएगा, पूरा एकदम एक्सट्रीम कम मतलब एकदम कम हो जाएगा तो ब्लू हो जाएगा। तो इसको थोड़ा हम लोग कुछ नहीं करेंगे, वो जो 100 में है 100 ही कर देंगे। और जो मतलब इस ट्रैक में लिए है, जो इंस्ट्रूमेंट ट्रैक में हम लोग लिए है, तो उसके अंदर भी हम लोग कोई भी इफेक्ट नहीं डालेंगे। मतलब ये जो इफेक्ट दिए है ये आप लोगों को सुनने के लिए दिए है, मगर ये देना नहीं चाहिए, कोई भी इफेक्ट देना नहीं चाहिए। मिडी में मिडी इफेक्ट होगा, मिडी में ऑडियो इफेक्ट होगा नहीं। ऑडियो इफेक्ट होगा नहीं मतलब इसमें होगा ऑडियो इफेक्ट, मगर मतलब जब हम लोग ऑडियो से ऑडियो कन्वर्ट करेंगे तब हम लोग करेंगे। तो इसको एक एक करके हम रेंडर करते हैं। देखिए जब हम इसमें 4 ट्रैक है तो अगर पूरा को हम लोग कर देंगे क्या होगा, 4 एक साथ मिक्स हो जाएगा वेब में। तो हम लोग ऐसा नहीं करेंगे, सोलो बना लेंगे। सोलो बना के इसका रेंज सिलेक्शन कर लेंगे। मतलब रेंज सिलेक्शन कैसे करते हैं, ये जो ऊपर का जो जगह है, मतलब लेफ्ट लोकेटर और राइट लोकेटर जो जगह है, इसको रेंज सिलेक्शन बोलते हैं। अगर रेंज सिलेक्शन नहीं रहेगा तो हम लोग अगर एक्सपोर्ट करेंगे तो पहले ही बोलेगा the left and right locator must be set. मतलब ये लेफ्ट एंड राइट लोकेटर हम लोग ये छोटा सा जगह भी रेंडर कर सकते हैं, इसको रेंडर बोलते हैं। मतलब एक्सपोर्ट जो करते हैं हम लोग रेंडर बोलते हैं इसको। तो ये छोटा सा जगह हम रेंडर कर सकते हैं, छोटा सा फाइल बनेगा। कोई भी उससे भी बड़ा जगह हम लोग कर सकते हैं, और नहीं तो पूरा को कर सकते हैं। अगर हम इसको पूरा सिलेक्ट कर देंगे तो पूरा सिलेक्ट हो जाएगा, पूरा रेंडर हो जाएगा। और एक तरीका है, मान लीजिए ये सिलेक्ट हुआ नहीं है कोई भी ट्रैक को, नहीं तो कंट्रोल ए दबा दीजिए, पूरा सब ऑल सिलेक्ट हो गया। उसके बाद P press करिए, कंप्यूटर कीबोर्ड का P, P for Patna, P for Poland, P for pen, तो P press करिए तो देखिए अपने आप ये सिलेक्ट हो गया। अभी हम लोगों को करना क्या है, एक को सिलेक्ट करके, मतलब जो एक नंबर जो है इसको सोलो बनाना पड़ेगा। इसको सोलो बना के इसमें क्या है, हारमोनियम है, तो हारमोनियम लिख दीजिए, हो गया। इसको फाइल में जाके एक्सपोर्ट में जाना है, ऑडियो मिक्स डाउन। अभी क्या करना है, इसको MP3 बनाना है, नहीं तो वेब फाइल बनाना है। इधर के एक चैप्टर हम जल्दी दे देंगे, क्योंकि ये क्या क्या फाइल्स है और क्या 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 जगह पर ये लगता है, इसका थोड़ा सा एक आइडिया दे देंगे रेंडर करके। तो MP3 करने के लिए क्या होता है, MPEG layer 1 करना पड़ता है। तो MPEG 1 layer 3 file, तो ये है MP3 file. MP3 file का बहुत सारा कैटेगरी होता है, ये सबसे अच्छा कैटेगरी 320 kbps kilobyte per second, तो ये हाई क्वालिटी मोड है।
इसमें हम लोग टैगिंग भी कर सकते हैं, नेम लिख सकते हैं, कोई भी हम लोग कर सकते हैं। और देखिए ये जो है ना इंपोर्ट इनटू प्रोजेक्ट, ये ऑडियो ट्रैक में भी चेक को इनेबल करना है। मतलब पूल में तो होगा ही, पूल में अगर हम लोग उठा देंगे तो ऑडियो ट्रैक उठ जाएगा, अपने आप उठ जाएगा। पूल में होना एकदम मस्ट होगा ही होगा। और ऑडियो ट्रैक मतलब इधर ही एक ट्रैक बन जाएगा ऑडियो। इसको एक्सपोर्ट करते हैं, इसको लिख देते हैं हारमोनियम। इसको डबल क्लिक कीजिए, नहीं तो इसको ड्रैग करके हारमोनियम लिख दिया। तो इसको जो जगह पर हमारा प्रोजेक्ट है, करना क्या चाहिए, जो हमारा डेस्कटॉप का अंदर जो हम लोग बना रहा है cubase और NUENDO प्रोजेक्ट, इसका अंदर एक फोल्डर बना लीजिए अनमिक्स बोल के, मतलब ये अनमिक्स है, अनमिक्स फाइल हो गया। तो इसका अंदर आप लोग हारमोनियम रेंडर करिए, इसको एक्सपोर्ट कर दीजिए, हो गया। जो एक्सपोर्ट हुआ है ये मिडी से वेव कन्वर्शन हुआ है। तो मिडी से वेव कन्वर्शन अच्छा नहीं हुआ है, अच्छा नहीं हुआ है मतलब इसका जो डेंसिटी है, मतलब इसका जो मतलब जो वेव आया है ये इस वेव में आपका क्वालिटी अच्छा नहीं होगा। तो इसको क्या करना चाहिए, इसको डिलीट कर दीजिए, इसको रिमूव कर दीजिए। रिमूव करके फिर से दोबारा करना चाहिए। और इसको थोड़ा जो वेलोसिटी हम लोग किए हैं, ये वेलोसिटी को थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, एक एक करके सिलेक्ट करके। मान लीजिए ये सिलेक्ट कर दिया, इसको थोड़ा सा बढ़ाया, इसको सिलेक्ट कर दिया, इसको थोड़ा सा बढ़ाया, इसको सिलेक्ट कर दिया, इसको थोड़ा सा बढ़ाया। तो ऐसा टाइप का करना चाहिए, नहीं तो ओवरऑल आप लोग इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लीजिए। तो एक जगह पर आने के लिए ये थोड़ा ऐसा टाइप का आप लोग ये कर सकते हैं। तो थोड़ा सा वॉल्यूम इसका बढ़ा दिया है। तो अभी इसको रेंडर करिए, इसमें जाइए, फाइल में जाइए, audio mix down, same name में ही करिए, कोई प्रॉब्लम, ओवरराइट चाहेगा तो इसको ओवरराइट कर दीजिए, इसको न्यू कर दीजिए। तो देखिए अभी क्या हुआ, थोड़ा सा डेंसिटी बढ़ गया है और इसका क्वालिटी भी अच्छा आएगा। तो ये तरीका आप लोगों को करना होगा, क्योंकि हम लोग मिडी बजा रहा है, मिडी बजाने के बाद एक्सपोर्ट कर दे रहा है, एक्सपोर्ट का वेव क्वालिटी अगर अच्छा नहीं बनेगा तो आप लोग ये इसको अच्छा काम में लगा नहीं सकते। तो दूसरा है मिडी ट्रैक में किया है, तो इसको भी सोलो बनाइए, इसको सोलो बना के, सॉरी हम लोग ये गलती की है, इसको एक्चुअली ये मिक्स इसको रिमूव कर दीजिए, इसको सोलो बना के फिर एक्सपोर्ट करना है, ऑडियो मिक्स डाउन करना है, हारमोनियम उसको ऊपर ओवरराइट कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसको रिज्यूम कर दीजिए, मतलब जो आएगा वही। थोड़ा सा बड़ा है, देखिए इस जगह पर बड़ा है, हम लोग जो काम किए हैं उसका ऊपर थोड़ा थोड़ा करके बढ़ गया। तो इसको सेकंड ट्रैक में करिए, सेकंड जो मिडी ट्रैक है इसमें हारमोनियम 2 कर दीजिए, इसको एक्सपोर्ट करिए, हो गया। सेकंड में आ गया, सेकंड का मिडी क्वालिटी अच्छा हुआ है। और थर्ड जो है ये बैंजो का ट्यून है, ये भी थोड़ा, इसको भी थोड़ा 0 dB में मतलब इसको एक्सपोर्ट कर दीजिए। ऑडियो मिक्स डाउन हो गया, इसको लिख दीजिए बैंजो, हो गया, इसको एक्सपोर्ट कर दीजिए। तो तीनों फाइल आ गया। तो अभी हम लोगों को मिडी का ज़रूरत नहीं है, मगर मिडी को हम लोग डिलीट नहीं करेंगे, इधर ही रख देंगे, म्यूट करके रख देंगे, क्योंकि जब हम लोगों को कोई भी टेम्पो का चेंज करना पड़ेगा, मतलब टेम्पो चेंज करना है, तब हम लोग क्या क्या करेंगे, फिर से दोबारा एक्सपोर्ट कर देंगे टेम्पो बढ़ा के। <clears throat> Web में करने के लिए आप लोगों को बहुत तकलीफ, बहुत मतलब काम करना पड़ेगा, इसको टाइम स्ट्रेच करना पड़ेगा, मेजरमेंट करना पड़ेगा। 120 BPM में है, इसको थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, तो टाइमिंग थोड़ा ज़्यादा लगेगा। उससे पहले आप लोगों को रेंडर हो जाएगा अलग अलग करके। तो ये जो बन गया है, इसमें देखिए क्या ट्यून होना चाहिए, मतलब ये ऑडियो बजेगा, एक हारमोनियम बजेगा, इसको डिलीट म्यूट कर दीजिए, और ये बैंजो बजेगा। अभी चला के देखिए क्या हो रहा है। बैंजो का साउंड ज़्यादा लग रहा है। अभी इसको थोड़ा हारमोनियम जो बज रहा है इसमें थोड़ा सा रिवर्ब देते हैं, थोड़ा सा रिवर्ब देते हैं, नहीं तो पहले हम लोगों को EQ करना चाहिए। हम EQ करते हैं, थोड़ा सा EQ कर देते हैं। तो मान लीजिए थोड़ा सा हाई फ्रीक्वेंसी बढ़ा देते हैं। अभी बढ़ा के देख, थोड़ा सा हम लोग इसको रिवर्टेबल दे देते हैं। रिवर्टेबल किधर गया है देखते हैं, रिवर्टेबल देते हैं।
अभी हम लोग इसको देखेंगे जो बना है, इसको हम लोग थोड़ा मेजरमेंट करके देखेंगे। एक्सपोर्ट ट्रैक में हम लोग एनालाइजर मीटर देंगे, मीटर देके देखेंगे कितना आ रहा है। तो -18 में आ रहा है, तो हम लोग थोड़ा और भी बढ़ा सकते हैं, इसका थोड़ा क्वालिटी बढ़ा सकते हैं, मतलब -9 तक हम लोग जा सकते हैं। तो ये -9 तक हम लोग अगर जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ग्लोबली कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर -9 के ऊपर उठ जाएगा तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो ऐसा करके हम लोग क्या करेंगे, इस टोन को रेडी करेंगे, करके फाइनल मिक्स डाउन करेंगे। तो ये हुआ, हम एक में दिखा दिया है, बाकी काम आप लोगों का है, बाकी काम आप लोग करेंगे। कौन सा ट्यून होना चाहिए, जो मान लीजिए बैंजो है, बैंजो को सोलो बनाते हैं, सोलो बना के हम लोग बजाते हैं। तो देखिए बैंजो में थोड़ा सा एक डिले हम डाल दे रहे हैं, थोड़ा सा इक्यू करते हैं, इसको क्लीन करते हैं, स्टूडियो थोड़ा सा हाई फ्रीक्वेंसी दिया, तो उसका साथ हारमोनियम सुनिए।
तो ये है। तो ऐसे टाइप का हम लोग बना है, एक एक करके बनाना चाहिए, एक एक करके बना के आप लोगों को देखना चाहिए क्या क्या हो रहा है, क्या क्या मतलब ये हम लोग एडवांस में थोड़ा थोड़ा करके तो आ गया है। तो अभी क्या है, टाइम देना है, छोटा छोटा जगह पर टाइम देना है, मतलब पूरा ट्रैक में नहीं है, छोटा जगह पर ये हारमोनियम का गायकी बजाया है, मान लीजिए एक म्यूजिक पार्ट है तो ये म्यूजिक पार्ट में थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। एक एक जगह पर आप लोगों को देखना पड़ेगा कौन सा कौन सा इफेक्ट देने से क्या होता है। इसका चार्ट भी हम दे देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कौन सा कौन सा इंस्ट्रूमेंट में क्या क्या इफेक्ट देता है वो हम चार्ट दे देंगे। सो thank you दोस्तों। एक्चुअली यही बोलना था हमको, उसका कंटिन्यूएशन हम लोग करेंगे कल से, पूरे गाना का प्रोजेक्ट करेंगे, मतलब एकदम फर्स्ट टू लास्ट, मतलब पूरा शुरू करेंगे, उसमें बहुत सारा चैप्टर होगा, एकदम लास्ट तक जाएंगे और फाइनल रेंडर करेंगे, क्योंकि बहुत सारा लोगों को काम नहीं अच्छा हो रहा है, वो बहुत इन्वेस्ट कर दिया है मगर काम अच्छा नहीं हो पा रहा है। तो क्यों नहीं हो रहा है, तो उसका एक एक करके हम मतलब दिखा देंगे कैसे काम अच्छा होता है, तो हम दिखा देंगे। सो आप लोग इतना सपोर्ट कर रहा है, इतना हमारा चैनल को देख रहा है, तो इसीलिए हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, एक एक करके चैप्टर डेली दे रहा है, तो इसीलिए हमको भी बहुत ही अच्छा लग रहा है, आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं। तो आप लोग करके देखिए, जो हम बोला है ये करके देखिए, ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है। आपका पास आपका जो स्टूडियो है, आपका स्टूडियो होम स्टूडियो हो सकता है और बड़ा स्टूडियो भी हो सकता है। आप लोग एक एक करके ट्यून लेके जो तरीका हम दिखाया है इसको करके एक बार देखिए कैसा लग रहा है। अगर अच्छा लगेगा तो कमेंट कीजिएगा, क्योंकि आपका कमेंट हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। मतलब हम भी थोड़ा जानना चाहते हैं आपका प्रॉब्लम क्या हो रहा है। और जो लोग सीखना चाहते हैं तो वो हमको कॉल करें, सैटरडे संडे कोई भी टाइम पर कॉल करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारा जो 700 नंबर जो है उसमें कॉल करिए, हम उसका साथ बातें कर लेंगे। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.